तेजस्वी ने नितीश सरकार पे बोला हमला, कहा कि बिहार पुलिस नहीं, JTU पुलिस है यहां की मधुबनी नर्सनहार के आरोपियों के गिरफतारी के बाद नेता प्रतिपख्ष तेजस्वी यादव ने नितीश सरकार पर एक बार फिर जबरदस्थ हमला बोला है तेजस्वी यादव ने आज सुबह सवेरे प्रेस कांफरेंस कर सरकार को खरी खोटी सुनाई आपको बता दे कि तेजस्वी यादव ने कहा कि बिहार के मुख्य मंत्री और ग्रेह मंत्री होने के नाति नितीश कुमार को मधुबनी नर्सनहार की जवाब देही लेनी चाहिए लेकिन इससे इलट नितीश कुमार अपनी करदन बचाने के लिए पुलिस के पाले मिंग्येंद डाल रहे है के चस्वी ने कहा कि इससे हैरत की बात और कुछ नहीं हो सकती कि राज्ये का मुख्य मंत्री पुलिस के कंदे पर जिम्यदारे डाल कर इतनी बड़ी घटना पर कुछ भी बोलने से बचना चाहता है इतना ही नहीं उन्होंने कहा कि जितने भी आप रिसाशन लोग हैं जेदियू के चंगल में फसे हुए हैं जेदियू जिस तरीके से कहती है उसी तरीके से यहां की पुलिस चलती है अब बताएं उनकी हत्या की गई जो देश की सेवा कर क्या है एक बियस अधिकारी की मार दिया गया एक आर्मी से बिहार एजिमेंट के रिटाइड उनके परिवार के तीन लोगों को मार दिया गया एक बेटे को जूटे मुकटमे में फिसाया गया हम यह जाना चाहते हैं कि जुस्पे शक है परिवार की लोगों का जो संरक्षन दे रहा है अपरादियों का जो कुछिस अधिकारी उसी को जो है जाज का जिम्मा नितीश कुमाजी ने दिया है अब प्रिट है वो कहां से फेर इन्वेस्टिगेशन कर सकता है कहां से इस पीरित परिवार को नय मिलेगे और बड़ा दुर्भागी पूर्ण है अगर बिहार के मुक्मत्री कहते हैं कि विपक्स के लोग पब्रिसिटी करने हैं उनको पता होना चाहिए कि हमारे 75 अमेल है उनके चाहलीश है और जो कह रहे हैं कि भई पब्रिसिटी करने हैं आप जो है ब्याट फट्टा से एक जिलाज से बहार आप निकलते नहीं हैं आप पिरितों के आशु नहीं पोच सकते हैं आप उनको दिलासा नहीं दिला सकते हैं भरोसा नहीं दिला सकते हैं नयाएका तो क्या विपक्स हाथ पे हांदा ले बैठेगा कि अब इसमें जो परवार की लोगों से अमारी बात हुई थो एक दिन पहले होई के एक दिन पहले वहां कि जो स्थाने विदायक है विदो नराइंचा जो भी सब्सक्राइब कुर्व मंत्री है वो भी वहाँ एक दिन पहले कई लोगों के साथ जो प्रभीन है जो उनका सब्सक्राइब लंका यह लावन सेना जो चलता है उनके साथ बैटकर की मिटिंग की स्वादेश वानी